जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। चलिए आज सुनते हैं राधा कृष्ण से जुड़े ही उनके सच्चे प्रेम की गाथा जो दिल को छू जाए। भगवान श्री कृष्ण और राधा जी का प्रेम अनंत है। दोनों का प्रेम आत्मा और परमात्मा का मिलन है। यूं तो देवी रुक्मणी को लक्ष्मी का अवतार माना जाता है, लेकिन देवी राधा को भी लक्ष्मी का ही अवतार माना जाता है। और ये माना जाता है कि भगवान विष्णु जब जब पृथ्वी पर जन्म लेते हैं तो भगवती देवी लक्ष्मी भी अलग अलग रूपों में पृथ्वी पर जन्म लेती हैं। भगवान के लिए कोई ये असंभव बात नहीं है। भगवान श्री कृष्ण परशुराम के रूप में धरती पर होते हुए भी श्री कृष्ण के रूप में धरती पर अवतरित हुए। वैसे ही देवी लक्ष्मी ने रुक्मणी और राधा दोनों के रूप में जन्म लिया। इस बात में कोई संदेह नहीं है कि देवी राधा लक्ष्मी का ही अवतार थी, इस धरती पर जन्मी थी। और ये बात हम सभी जानते हैं कि श्री कृष्ण विष्णु के अवतार थे। देवी लक्ष्मी ने स्वयं यह कहा था कि उनका विवाह विष्णु के अलावा और किसी से नहीं हो सकता। ऐसे में ये बात गौर करने लायक है कि फिर तो निश्चित रूप से राधा जी से श्री कृष्ण का विवाह हुआ होगा, और ऐसा सत्य भी है। गर्ग संहिता के अनुसार भगवान श्री कृष्ण और राधा जी का विवाह स्वयं ब्रह्मा जी ने जंगल में, जिस भांडीर वन के नाम से जाना जाता है, पर करवाया था। पुरानी कथाओं के अनुसार श्री कृष्ण ने रुक्मणी से विवाह किया था, लेकिन यह विवाह क्यों हुआ इस बारे में सोचा जाए तो कई सवाल खड़े हो जाते हैं। ऐसे ये भी माना जाता है कि श्री कृष्ण रुक्मणी भी राधा जी का ही अवतार थीं, और ऐसा भी कहा जाता है कि रुक्मणी राधा जी की तरह ही बचपन से श्री कृष्ण को अपना जीवन साथी बनाना चाहती थी, लेकिन उनके भाई शिशुपाल से उनका विवाह तय कर चुके थे। ऐसे में रुक्मणी जी ने श्री कृष्ण को पत्र लिखकर उनसे कहा कि अगर उनका विवाह श्री कृष्ण से नहीं हुआ तो वह जान दे देंगी। बिना रुक्मणी से पहले कभी मिले, बिना पहले उन्हें कभी जाने श्री कृष्ण कैसे और क्यों उनकी जान बचाने के लिए उनसे विवाह करने के लिए राजी हो गए, ये समझ से परे है। कहीं कहीं ऐसा माना जाता है कि राधा ही रुक्मणी हैं, क्योंकि जब जब राधा का जिक्र आया है रुक्मणी का जिक्र नहीं हुआ है, और जब रुक्मणी जी का जिक्र आता है तब राधा जी का जिक्र नहीं होता। और दोनों ही अजन्मी थीं, राधा और रुक्मणी दोनों का ही जन्म माँ के गर्भ से नहीं हुआ था, वो स्वयं प्रकट हुई थी। और इस यही कारण है कि उन्हें लक्ष्मी का अवतार भी माना जाता है, और ऐसा माना जाता है कि लक्ष्मी कभी भी गर्भ से प्रकट नहीं होती। यह भी सच्ची घटना है कि अगर राधा कृष्ण के विवाह की बात सच है तो फिर रयान के साथ किसका विवाह हुआ था, यह सवाल भी उठना स्वाभाविक है। लेकिन ऐसा माना जाता है कि राधा के साथ रयान का विवाह होना भी सच्ची घटना ही है। लेकिन यह भी है कि राधा कोई और थी। जिस राधा से रयान का विवाह हुआ था वह राधा स्वयं राधा नहीं थी। रयान के साथ जिस राधा का विवाह संपन्न हुआ वह असली राधा की जगह पर छाया राधा थी।
असली राधा तो रयान से विवाह के पूर्व ही वैकुंठ लोक चली गई थी और उन्होंने अपनी छाया को अपने माता-पिता के पास छोड़ दिया था। और इस संबंध में गर्ग संहिता में इस बात की चर्चा होती है। गर्ग संहिता में बताया गया है कि एक बार ब्रह्मदेव ने श्री कृष्ण की परीक्षा लेने के लिए उनके सारे गोप गोपियों का हरण कर लिया था और तब श्री कृष्ण ने स्वयं ही उन सारे गोप गोपियों के रूप में जन सारे गोप गोपियों का रूप धारण कर उनके उनके घर पर रह रहे थे, जिसमें से रयान गोपा भी था। उसके यहाँ भी भगवान श्री कृष्ण उसका रूप धर कर रह रहे थे और उसी रयान गोपा के साथ राधा जी का विवाह हुआ था। चूँकि वह रयान गोपा भी श्री कृष्ण की एक छाया थी और चूँकि रयान ने पूर्व जन्म में यह तपस्या करके यह वरदान पाया था कि उनका विवाह लक्ष्मी के साथ हो, लेकिन लक्ष्मी का विवाह किसी और के साथ, विष्णु के अलावा किसी और के साथ नहीं हो सकता था। इसीलिए लक्ष्मी जी ने अपनी छाया को वहाँ पर छोड़ा। और इस संबंध में हम जानते हैं कि सूर्यदेव की पत्नी ने भी अपनी छाया को छोड़ा था, जिससे शनिदेव का जन्म हुआ था। माता सीता भी हरण होने से पहले अपनी छाया को छोड़कर चली पृथ्वी में अग्निदेव के साथ समा गई थीं। तो ऐसी बहुत सारी कहानियाँ प्रचलित है जिसमें अपनी छाया को छोड़ने की बात कही गई है, तो यह भी सत्य हो सकती है। जय श्री कृष्ण, राधे राधे। अगर आपको कहानी पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। धन्यवाद।